चेतन मन है कप्तान। चेतन मन समुद्री जहाज़ के एक कप्तान की तरह होता है, वह जहाज़ को दिशा देता है। वह इंजन रूम के व्यक्तियों को आदेश देता है, तभी वे बॉयलर यंत्रों और बाकी उपकरणों को नियंत्रित करते हैं। उन्हें ये पता नहीं होता कि वे कहाँ जा रहे हैं, वे तो सिर्फ़ कप्तान के आदेश का पालन करते हैं। लेकिन कप्तान कंपास और बाकी यंत्रों के आधार पर गलत या दोषपूर्ण निर्देश जारी कर दे तो जहाज़ चट्टानों से टकरा सकता है। इंजन रूम के व्यक्ति कप्तान के आदेशों का पालन करने के लिए मजबूर हैं, क्योंकि वही बॉस हैं। चूँकि उन्हें पता होता है कि कप्तान क्या कर रहा है, इसलिए वे कप्तान से बहस नहीं कर सकते। वे सभी तो चुपचाप कप्तान के आदेशों का पालन करते हैं। कप्तान अपने जहाज़ का मालिक होता है, इसलिए सभी उसके आदेशों का पालन करते हैं। इसी प्रकार आपका चेतन मन भी आपके जहाज़ का कप्तान और मालिक होता है। जैसे आपसे जुड़े सभी मामलों का, आपके शरीर और आपके परिवेश का। चेतन मन अपने विश्वास तथा अनुमानों के आधार पर आदेश देता है और आपका अवचेतन मन चुपचाप उन आदेशों को मान लेता है। ये आदेशों पर सवाल नहीं करता या ये नहीं पूछता कि वे किस आधार पर दिए जा रहे हैं। यदि स्वयं से आप बार बार कहें कि मेरे पास इस चीज़ को खरीदने के लिए पैसे नहीं हैं, तो आपका अवचेतन मन आपकी बात मान लेता है। वह ये सुनिश्चित कर देता है कि आपके पास अपनी मनचाही चीज़ खरीदने के लिए कभी पैसे ना रहे। जब तक आप ये कहते रहेंगे कि मेरे पास कार है लेकिन छुट्टियों में घर जाने के लिए पैसे नहीं हैं, तब आपका अवचेतन मन आपके आदेशों का पालन करता रहेगा और आप इन चीज़ों को कभी नहीं खरीद पाएँगे। आप सोचेंगे कि ऐसी परिस्थितियों के कारण हुआ। आपको कभी ये महसूस ही नहीं होगा कि आपके अपने नकारात्मक विचारों से या परिस्थितियाँ खुद ही निर्मित की हैं। पिछले क्रिसमस पर नीना डब्ल्यू नाम की एक युवती दक्षिण कैलिफोर्निया की यूनिवर्सिटी की छात्रा बिवर्ली हिल्स के एक बेहतरीन शॉपिंग इलाके से गुजर रही थी। उसके मन में उमंग थी कि वे बफेलो न्यूयॉर्क में अपने परिवार के साथ छुट्टियाँ मनाने जाएगी। जब नीना एक दुकान के पास से गुजरी तो उसकी निगाह डिस्प्ले विंडो में रखे एक सुंदर स्पेनिश लेदर बैग पर पड़ी। उसने उसे पानी वाले, पाने वाले नज़रों से देखा, किंतु उसकी कीमत देखते ही उसके मुँह से आह निकल गई।
वह स्वयं से कहने वाली थी कि मैं इतना महँगा बैग कहीं भी नहीं और कभी भी नहीं खरीद पाऊँगी। लेकिन तभी उसे मेरी बात याद आ गई। कभी भी किसी नकारात्मक वाक्य को पूरा मत करो। इसे तत्काल उलटकर सकारात्मक कर दो और आपके जीवन में चमत हो, चमत्कार हो जाएगा। और उसने इसी प्रकार लेखक की बातों पर विश्वास करते हुए ऐसा ही किया। बैग को देखते हुए उसने फिर कहा, ये बैग मेरा है और ये बिक्री के लिए है। मैं मानसिक रूप से स्वीकार करती हूँ ये मुझे मिलेगा और मेरा अवचेतन मन ये सुनिश्चित करेगा कि ये मुझे मिल जाए। उसी शाम डिनर पर नीना अपने मंगेतर से मिली। उसके हाथों में रैपर में लिपटा एक सुंदर तोहफा था। नीना ने उसे सांस रोककर खोला। यह वही बैग था लेदर का जिसे उसने उसी दोपहर को देखा था और अपना मान लिया था। उसने अपने मन को उम्मीद से भर लिया था। इसी तरह उसने इस मामले को अधिक गहरे मन यानी अवचेतन मन में पहुँचा दिया था, जिसके पास उपलब्धि की शक्ति है। नीना ने मुझे बाद में बताया कि मेरे पास उस बैग को खरीदने तक के पैसे नहीं थे, लेकिन इसके बावजूद भी वह मुझे मिला। अब मैं समझ चुकी हूँ कि मुझे धन और बाकी चीज़ें कहाँ मिलेंगी। वे सभी चीज़ें मुझे अपने अंदर के शाश्वत खजाने से ही मिलेंगी। अवचेतन मन की प्रतिज्ञा। कुछ महीने पहले मुझे रूथ नामक महिला का एक पत्र मिला, जिसने मेरा भाषण पहले भी सुना हुआ था। उसने अपने पत्र में लिखा कि मैं पचहत्तर साल की विधवा हूँ, बच्चे बड़े होते हुए बाहर चले गए थे, फिर भी वह अकेली रह गई और सोशल सिक्योरिटी तथा थोड़ी सी पेंशन से ही अपना गुजारा कर रही थी। उसका जीवन बहुत ही सूना और निराशाजनक था, लेकिन एक दिन उसके अवचेतन मन की शक्तियों पर उसे मेरा भाषण याद आया। उसे याद आया कि दोहराव, विश्वास और उम्मीद के ज़रिए हम अपने विचार अवचेतन मन तक पहुँचा सकते हैं। और उसने फिर उन विचारों को आजमाने का फैसला किया, क्योंकि उसके पास खोने के लिए कुछ भी नहीं था। और बार बार वह पूरी भावना से दोहराने लगी कि कोई ना कोई उसे चाहता है, कोई उससे प्यार करता है। और वह शादीशुदा है और उसका पति दयालु, प्रेमपूर्वक तथा आध्यात्मिक मानसिकता वाला है और वह सुरक्षित और सुखी है। ऐसा उसने दो हफ़्ते तक ये बात बार बार दोहराई और एक दिन नुक्कड़ वाली दुकान पर उसे एक रिटायर्ड फार्मासिस्ट से उसकी मुलाकात हुई और वे बहुत ही दयालु और समझदार और बहुत ही धार्मिक थे। उन्होंने उसकी प्रार्थना का आदर्श उत्तर दिया। नतीजन एक हफ़्ते के अंदर ही उन दोनों ने शादी करने का फैसला कर लिया और इस समय वो यूरोप में हनीमून मना रहे हैं।
वह अच्छी तरह से जानती थी ये सब उसके अवचेतन मन की बुद्धिमत्ता के कारण ही संभव हो पाया और इस तरह वे दोनों ही एक दूसरे के करीब आ गए। रूथ ने महसूस किया कि खजाना उसी के अंदर था। उसकी प्रार्थना उसके दिल को सच्ची लगी, उसकी सकारात्मक उसके अवचेतन मन में उतर गई, जो रचनात्मक साधन है। जिस पल उसे दृढ़ता से ये तस्वीर देखी, उसके अवचेतन मन ने आकर्षण के नियम द्वारा उसे खोज लिया। बुद्धिमानी और समझदारी से भरा अवचेतन मन उसके नए पति को एक साथ ले आया। हर चीज़ हमारी सोच पर ही निर्भर करती है। जैसा हम सोचेंगे वैसा ही हम पाएँगे। जरूरी सोचें, जो भी चीज़ें सच्ची हैं, जो भी चीज़ें ईमानदार हैं, जो भी चीज़ें न्यायपूर्ण हैं, जो भी चीज़ें शुद्ध हैं, जो भी चीज़ें प्यारी हैं, जो भी चीज़ें अच्छी हैं, लेकिन कोई विश्वास है और कोई प्रशंसा है, तो इन चीज़ों के बारे में सोचो। सारा खजाना आपके अंदर है, इसलिए अपनी दिली इच्छा का उत्तर भी आपके अंदर ही होगा, उसे खोजो। प्रत्येक युग के महान मनुष्यों का चमत्कारिक रहस्य यह था कि उन्हें अपने अवचेतन मन की चमत्कारिक शक्तियों में संपर्क करने और उन्हें स्वतंत्र करने की प्रतिभा थी। आप भी ऐसा कर सकते हैं। प्रत्येक मनुष्य अपने अवचेतन मन द्वारा सारी समस्याओं का समाधान खोज सकता है। यदि आप सोने से पहले अवचेतन मन से कहें कि मैं सुबह छह बजे उठना चाहता हूँ, तो ये आपको ठीक उसी समय जगा देगा। आपका अवचेतन मन आपके शरीर का निर्माता है, आपका उपचार कर सकता है। इसलिए आप प्रत्येक रात आदर्श विचारों के साथ सोएँगे तो आपका अवचेतन मन आपके आदेश का पालन करेगा। प्रत्येक विचार एक का कारण है और प्रत्येक परिस्थिति एक ही परिणाम है। यदि आप एक अच्छी पुस्तक लिखना चाहते हैं, बढ़िया नाटक लिखना चाहते हैं, श्रोताओं के सामने बेहतर भाषण देना चाहते हैं, तो अपने इन विचारों का प्रेम के साथ अपने अवचेतन मन तक पहुंचा दें। फिर आपका अवचेतन मन इन्हीं विचारों के लिए प्रतिक्रिया करेगा। आप जहाज के कप्तान।